Hey the Louise, how you all? कैसी है मेरी लवीज आर्मी? मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। चलिए गाइस चेक करते हैं आपके रिलेशनशिप की करंट एनर्जीज। इस वक्त आपका पर्सन आपके बारे में क्या सोच रहा है या क्या सोच रही हैं, क्या करंट एनर्जीज है उनकी, इस वक्त क्या फील कर रहे हैं, इस वक्त किस थॉट प्रोसेस में है, चेक करते हैं। रीडिंग्स को ज़रूर क्लेम करिएगा, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब फॉलो करना ना भूलें। बढ़ते हैं रीडिंग्स की तरफ और देखते हैं कि क्या मैसेज आया है आपके रिलेशनशिप के लिए। तीन बार अपने पर्सन अपने पार्टनर का नाम मनी मन लीजिए। तीन बार अपने पर्सन अपने पार्टनर का नाम मनी मन लीजिए। डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स को, डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स को, डिवाइन गाइड करें मेरे व्यूअर्स को और बताएं कि इस वक्त डिवाइन प्लीज़ गाइड करें मेरे व्यूअर्स को और बताएं कि इस वक्त पार्टनर क्या सोच रहे हैं, इस वक्त पार्टनर क्या सोच रहे हैं, इस वक्त पार्टनर के माइंड में क्या चल रहा है, इस वक्त पार्टनर किस थॉट प्रोसेस में है, प्लीज़ गाइड करें। इस वक्त पार्टनर किस थॉट प्रोसेस में है, प्लीज़ गाइड करें। इस वक्त पार्टनर का क्या थॉट प्रोसेस है। Okay, we have king of swords, first card, king of swords, death, seven of wands, three of wands, the star. Okay, bottom deck का मैसेज है हमारे पास six of wands. Okay, I hope आपको सारे कार्ड्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं, कार्ड्स के मैसेज आप तक क्लियरली पहुंच रहे होंगे जो मैसेज मेरे पास आज आप लोग के लिए आए हैं in terms of your relationship. Clear message I hope आप लोग को मिल रहे होंगे जो आज यूनिवर्स हमसे क्लियरली कन्फ्रंट करना चाह रहे हैं और बता रहे हैं कि इस वक्त आपका पर्सन, आपका पार्टनर कुछ इस इस थॉट प्रोसेस में बैठे हुए हैं। चलिए थोड़ा कार्ड्स को क्लैरिफाई करते हैं और देखते हैं कि क्या मैसेज आ रहा है मेरे व्यूअर्स के लिए। डिवाइन गाइड करें। किंग ऑफ सोर्ड्स का क्या मैसेज है? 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 सेवन ऑफ वॉन्ड्स, डेथ का क्या मैसेज है डिवाइन? ये जो न्यू बिगनिंग, ये जो न्यू साइकिल दिखाई दे रही है, ये क्या इंडिकेट कर रही है? प्लीज़ गाइड करें। वाओ, कमिटमेंट, मैरिज को इंडिकेट कर रही हैं। सेवन ऑफ वॉन्ड्स का क्या मैसेज है? सेवन ऑफ वॉन्ड्स का क्या मैसेज है? सेवन ऑफ वॉन्ड्स का क्या मैसेज है डिवाइन? पेज ऑफ वॉन्ड्स, ठीक है।
Three of wands का क्या मैसेज है? थ्री ऑफ वॉन्ड्स का क्या मैसेज है? थ्री ऑफ वॉन्ड्स का क्या मैसेज है? प्लीज़ डिवाइन गाइड करें। ओके, थ्री ऑफ वॉन्ड्स का इंडिकेशन है that is five of pentacles. The star का क्या मैसेज है? द स्टार का क्या मैसेज है? द स्टार का क्या मैसेज है डिवाइन? द स्टार का क्या मैसेज है? Okay, seven of pentacles. Bottom deck the hanged man. ठीक है, आई होप आपको सारे कार्ड्स क्लियरली दिखाई दे रहे हैं। ओके, सो बेसिकली हमारे सामने सारे कार्ड्स आ गए हैं। आई होप आप लोग देख पा रहे हैं सारे कार्ड्स के मैसेज। आज जो मेजर कार्ड्स मुझे दिखाई दे रहे हैं दैट इज़ हमारे पास इंडिकेशन तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग आए हैं, लेकिन क्लियरली ऐसा दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे लोगों के पार्टनर अभी खुद की ही लाइफ में खुद पर ही सेल्फ कुछ ज़्यादा ही फोकस या कुछ ज़्यादा ही काम करने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे लगता है कि करंटली ये रिलेशनशिप पर इतना ज़्यादा फोकस नहीं कर पा रहे हैं, रिलेशनशिप में इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दे पा रहे हैं, जिसकी वजह से बहुत सारे लोग अभी ऐसा लग रहा है एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में है या एक ब्रेकअप सिचुएशन में है। बिल्कुल बातचीत नहीं हो रही है, बिल्कुल कम्युनिकेशन नहीं हो रहा है, बिल्कुल यू नो एकदम मम वाली सिचुएशन में है। जिस पर्सन को आप डील कर रहे हैं हो सकता है ये अभी कहीं बाहर ट्रैवलिंग पर भी गए होंगे अपने काम के चक्कर में, अपने वर्क के चक्कर में, जिसकी वजह से भी आप लोगों के बीच में बिल्कुल भी कम्युनिकेशन बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट मैसेज मुझे ये दिखाई दे रहा है कि बहुत सारे लोग एक नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में हैं या रिसेंट एक ब्रेकअप फेज में हैं। पार्टनर खुद तो अपनी लाइफ में स्ट्रगल कर रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ आपको भी ऐसा लग रहा है बहुत ज़्यादा वेट करवाया जा रहा है, आपको भी बहुत ज़्यादा रुकवाया जा रहा है, आपको चीज़ों की क्लैरिटी नहीं दे रहे हैं या आपको you know clear clearly commit नहीं कर पा रहे हैं। या तो आप इनसे बहुत ज़्यादा चीज़ें मांग रहे हैं या बहुत ज़्यादा चीज़ों को बोल रहे हैं, बट वहाँ से जो रिस्पॉन्स आना चाहिए जो या जो वहाँ से जो क्लैरिटी आनी चाहिए, मे बी पॉसिबल ये पर्सन आपको बहुत ज़्यादा इंतज़ार करवा रहे हैं और ये आपको बहुत ज़्यादा रोक रहे हैं। आप इन्हें बहुत समझा रहे होंगे कि you know give me the closure, मुझसे बात करो, मुझसे चीज़ें कन्फ्रंट करो, मुझे एटलीस्ट एक बार चीज़ें शेयर करो, लेकिन ये पर्सन ऐसा लग रहा है कि ये खुद पर ज़्यादा ध्यान दे रहे हैं, मतलब खुद को एकदम सक्सेसफुल, खुद को एक पैशनेट, खुद को एक यू नो ऐसा पर्सन बनाना है जो एक स्टेबल पर्सन हो रहा है, जो जो उनकी कहने की बात बिल्कुल सही है, लेकिन जहाँ रिलेशनशिप को एक क्लोजर देना चाहिए या कुछ बोलना चाहिए, ऐसा लग रहा है वहाँ बिल्कुल शांत हो गए हैं। एक उम्मीद, एक होप मुझे रिलेशनशिप में बनती हुई दिखाई दे रही है। एक उम्मीद, एक न्यू बिगनिंग मुझे अब आपके इस रिलेशनशिप में बनती हुई दिखाई दे रही है। जहां आप में से बहुत सारे लोग सोच रहे थे कि यार अब तो रिलेशनशिप का चैप्टर ओवर हो गया है, या कोई कम्युनिकेशन नहीं हो रही है, या रिलेशनशिप बिल्कुल अब डाउन हो चुका है, या बातचीत नहीं हो रही है। मुझे ऐसा लग रहा है आपका पर्सन आपके बारे में या आपसे रिलेटेड फ्यूचर के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहा है, बहुत ज़्यादा सोच रहा है। ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन या ये बिल्कुल सेपरेशन वाला सिचुएशन इनके माइंड को बहुत ज़्यादा हिट कर रहा है और बहुत ज़्यादा इनको नेगेटिव कर रहा है। बहुत सारे लोग लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप में भी हो सकते हैं, क्योंकि आज वो पिक्चर मुझे दिख रही है। ये जिस पर्सन को आप डील कर रहे हैं, ये पर्सन अपने बातों के, अपने वादों के तो बहुत पक्के दिखाई दे रहे हैं, लेकिन जहाँ पर इनको सामने से कन्फ्रंट करना चाहिए या जहाँ इनको सामने से बोलना चाहिए, वहाँ ऐसा लगता है कि ये बहुत ही ज़्यादा पीछे हो गए हैं या बिल्कुल भी बातचीत नहीं कर रहे हैं। For a lot of people सबसे अच्छी न्यूज़ ये दिख रही है कि न्यू बिगनिंग का इंडिकेशन आया है। भले अभी रिसेंट में ब्रेकअप हुआ है या बिल्कुल बातचीत बंद हो गई है, भले पार्टनर अपनी बातें क्लियरली बोल नहीं पा रहे हैं, कन्फ्रंट नहीं कर पा रहे हैं, बता नहीं पा रहे हैं, you know हर चीज़ में एक नेगेटिव आउटपुट उन्होंने बना रखा है, अपनी रिजिडनेस वो बहुत ज़्यादा रखे हुए हैं, मतलब जो मैंने बोला, जो मैंने सोचा वही होना है, you know एक वो माइंडसेट पा, पार्टनर के माइंड में बना हुआ है। लेकिन ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, जब से आप लोग एकदम दूर से हो गए हो, वो चीज़ इनको बहुत एहसास दिला रही है कि कितनी चीज़ें गलत हो गई है, कितनी चीज़ें रिलेशनशिप को परेशान कर रही है, कितनी चीज़ें अच्छी होती होती भी ख़राब हो गई है। लेकिन ये जो न्यू बिगनिंग दिखाई दे रही है, ये जो इनका एक्शन दिखाई दे रहा है, ये मुझे कुछ लोगों के लिए एक पॉजिटिव कमिटमेंट दिखाई दे रहा है, ये मुझे एक पॉजिटिव कम्युनिकेशन दिखाई दे रहा है। या तो ये अपने से रिलेटेड, आप दोनों से, आप दोनों से रिलेटेड या तो क्लियर कम्युनिकेट करने आएंगे, क्लियरली सामने से एक्सप्रेस कर सकते हैं, क्लियरली सामने से बोल सकते हैं। मतलब एक इंडिकेशन दिख रहा है कि जितना इन्होंने आपको इंतज़ार करवाया है, वेट करवाया है, अब एक सक्सेसफुल पिक्चर दिखाई दे रही है कि आप दोनों पॉजिटिवली इस रिलेशनशिप की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, अच्छे डिसीजन की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। बहुत सेल्फिश बन लिए, बहुत इनमें अब इन्होंने अपने लिए सोच लिया, लेकिन अब जब क्लैरिफिकेशन देखें तो ये समझ में आ रहा है कि भली अपनी बातें बोलने में, कन्फेस करने में, जब ब्रेकअप हुआ था, नो कॉन्टैक्ट हुआ था, इन्होंने बहुत सारी बातें आपसे नहीं क्लियरली बोली हो, बस अपने ही जोन में रहकर इन्होंने अपने ही मन से डिसीजंस बना लिए हों। लेकिन ये नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के बाद अब समझ में आ रहा है कि अब ये रेडी है कन्फ्रंट करने के लिए, बात करने के लिए, बोलने के लिए, कन्फेस करने के लिए, अपने इमोशंस कहीं ना कहीं शेयर करना चाहते हैं, अपनी बातें कहीं ना कहीं you know clear out करना चाहते हैं। तो ये चीज़ आपके लिए एक बहुत अच्छा संकेत मुझे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो इसके लिए आप नेगेटिव बिल्कुल भी मत होइएगा, जो जैसा चल रहा है वैसा चलने दीजिएगा। जितना आपने सैक्रिफाइस करा है उसका रिजल्ट तो आपके लिए सक्सेसफुल होगा, लेकिन जितनी कोशिश कर सकते हैं एक कम्युनिकेशन बनाने का ट्राई करें। मे बी पॉसिबल आप में से बहुत सारे लोग के पार्टनर बिल्कुल एक्सप्रेसिव नहीं होंगे, बिल्कुल चीज़ें शेयर नहीं करते होंगे, बताते नहीं होंगे, लेकिन मुझे लगता है थोड़ा अगर अपन कम्युनिकेशन स्ट्रॉन्ग कर देंगे तो ये पर्सन धीरे धीरे कर कर अपनी बातें बोलेंगे, अपनी चीज़ें शेयर करेंगे, क्योंकि देखो परेशान तो ये भी दिखाई दे रहे हैं जब से नो कांटेक्ट हो गया है, बात करना चाहते हैं, कॉल करना चाहते हैं, मैसेज पर बात करना चाहते हैं, आपसे चीज़ें क्लियर आउट करना चाहते हैं, आपको चीज़ें कन्फेस करना चाहते हैं। तो धीरे धीरे सिचुएशन बेटर हो जाएगी, धीरे धीरे चीज़ें स्टेबल होने लग जाएगी। उस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी ओवर थिंकिंग मत करिएगा या उस चीज़ को लेकर बिल्कुल भी परेशान मत होइएगा कि हम आधे समय इसी बारे में सोचते हुए निकाल दें कि क्या होगा, कैसे होगा, और उस वजह से जो बेटर हो भी सकता है उसकी वजह से हम और परेशान होने लग जाएं। जितना क्लैरिटी, जितना क्लियर पिक्चर रिलेशनशिप की रखोगे उतनी जल्दी चीज़ों को भी मैनिफेस्ट कर पाओगे और उतनी जल्दी रिलेशनशिप में आगे भी आप बढ़ पाओगे। चलिए अब ज़रा एक पिकअप पाइल रीडिंग करते हैं, क्योंकि देखने वाले बहुत सारे लोग हैं। आप लोगों को मैं एक एंजल गाइडेंस देना चाहती हूँ। ए बी सी डी में से चूज़ कर लीजिए। मैं देखती हूँ कि रिलेशनशिप के लिए क्या मैसेज आ रहा है आप लोगों के लिए, रिलेशनशिप के लिए क्या मैसेज डिवाइन आपको देना चाहते हैं। पिकअप पाइल रीडिंग में A B C D choose कर लीजिए और मैं आपको बताती हूँ कि एंजल्स आपको आपके रिलेशनशिप से रिलेटेड क्या एक गाइडेंस, क्या एक मैसेज देना चाहती हैं। एंजल्स आपको क्या एक गाइडेंस, क्या एक मैसेज देना चाहती हैं। सबसे पहला उनके लिए जिन्होंने पाइल ए ऑप्ट करा है, सबसे पहला मैसेज उनके लिए जिन्होंने पाइल ए ऑप्ट करा है, सबसे पहला मैसेज उनके लिए जिन्होंने पाइल ए ऑप्ट करा है। मैसेज आ गया है आपके लिए। ओके, आपके लिए आया है speak the language of love. Loving words have the perfect power to change lives including your own. Divine कह रहे हैं, देखो मैंने बोला ना कन्फ्रंट करो, कम्युनिकेट करो, ऊपर ही मैंने आपसे ये बात बोली और देखो यहाँ एंजल्स ने क्लियर आपको मैसेज दे दिया। जितने लोगों ने पाइल ए ऑप्ट करा है, for all those who has opted pile A, आपके लिए मैसेज आया है whatever the situation is, जो भी आपके रिलेशनशिप में करंट पिक्चर चल रही है, प्यार से बात कर कर ही चीज़ें, चीज़ों का हल निकलेगा, प्यार से कन्फ्रंट करके ही चीज़ों में क्लैरिटी निकलेगी। नो मैटर आप लोग का नो कांटेक्ट हो गया है, आप लोग की बातचीत बंद हो गई है, जब आप लोग एक दूसरे को कन्फ्रंट करोगे, एक दूसरे से बात करोगे, चीज़ें तभी बदलेगी जब आप एक दूसरे के प्रति एक पॉजिटिव अफेक्शन, एक पॉजिटिव लव, एक पॉजिटिव कम्युनिकेशन बनाओगे। जितना एक दूसरे से दोनों प्यार से बात करोगे आपका रिलेशनशिप हील होगा। पास्ट की बातों को बिल्कुल भी अपने दिमाग में ना रखें, अदरवाइज़ वो रिलेशनशिप आपका प्रॉब्लम करने वाला है। सो जितनी कोशिश कर सकते हो, जितना ट्राई कर सकते हो, जस्ट स्पीक पॉजिटिवली। जितना प्यार से बोलेंगे चीज़ें अच्छे वे में भी बदलेंगी और चीज़ों का अच्छा नतीजा भी आपको मिलना शुरू होने लग जाएगा। जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है उनके लिए क्या मैसेज है? जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है उनके लिए क्या मैसेज है? जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है उनके लिए क्या मैसेज है? जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है उनके लिए क्या मैसेज है? जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है Okay, for those who, uh, who has opted pile B, do something for someone. Okay, give your attention to another. ऐसा लग रहा है कि या तो आप अपने पार्टनर को बहुत चेस कर रहे हो, बहुत पीछे भाग रहे हो, बहुत ज़्यादा उनके पीछे रश कर रहे हो, या तो अपनी ही वैल्यू रिलेशनशिप में डाउन कर रहे हो। इतना ज़्यादा पुटअप मत करो, इतना ज़्यादा एफर्ट्स मत डालो। इतना ज़्यादा एफर्ट्स डाल रहे हो तो आपके पार्टनर के दिमाग में ये पिक्चर बनी हुई है कि आपके अलावा, उनके अलावा आपके, आपका कोई है ही नहीं, या उनके अलावा आप कहीं दूर जाओगे नहीं है, या आप जो भी हो आज सिर्फ उन्हीं के लिए हो और उन्हीं की वजह से हो। मतलब एक आपने उनको इतना ज़्यादा अटेंशन दे दिया है ना कि वो पर्सन अब भाव बहुत ज़्यादा खा रहा है, या वो पर्सन अब चाहता है कि वो जो बोले वैसा होने लग जाए, और उनके माइंड में आपकी एक ऐसी पिक्चर दिखाई दे रही है कि वो जब चाहे आपसे बात करेंगे और आप कर भी लोगे। मतलब एक वैल्यू नहीं दिख रही है, एक सेल्फ रिस्पेक्ट नहीं दिख रही है। एंजल्स कह रही हैं थोड़ा आगे बढ़ो, थोड़ा सामने वाले को भी चेस, you know, चिढ़ाने की कोशिश करो, लो, नए लोगों से बात करो, नए लोगों से कम्युनिकेट करो, थोड़ा अपने हैप्पी वाइब्स में रहो, थोड़ा खुद को सेल्फ लव दो, थोड़ा खुद को घुमाने ले जाओ, डू समथिंग, कुछ ना कुछ करो किसी ना किसी के लिए जिससे थोड़ा उनको भी अफेक्ट करे। उनके माइंड में ये पिक्चर नहीं आनी चाहिए कि जो भी हो रहा है वो सिर्फ आप उनके लिए करते हो या जो भी करोगे सिर्फ उन्हीं के लिए करोगे और इस दुनिया में आपको कोई वजूद नहीं है। तो ये पिक्चर उनके दिमाग से हटाइए, कुछ करिए, आगे बढ़िए, अपने किसी फ्रेंड के लिए, किसी क्लोज फ्रेंड के, थोड़ी तो देखो सामने वाले के अंदर जेलेसी बनानी पड़ेगी अपने लिए, है ना। जब जेलेसी होगी तभी उनको कदर समझ में आएगी, वरना क्या होगा ना, जब मन किया आ गए बात कर लिया, जब मन किया चले गए, वहाँ हमारी वैल्यू डाउन हो जाती है। तो आप पाइल बी वालों के लिए बहुत अलग मैसेज आया है, तो आप इस चीज़ पर ध्यान दें, फोर्स ना करें उनको बातचीत करने के लिए। अब प्लीज़ ये मत सोचना इसका मतलब कहीं और जाकर रिलेशनशिप रखो, प्लीज़ इन बातों को उस वे में मत लेना। क्लियर है कि कुछ ना कुछ करिए, कुछ ना कुछ अपने लिए करिए, सेल्फ के लिए करिए, मतलब उनकी एनर्जीज को बस लेकर मत बैठे रहो और अपसेट मत होते रहो, वरना पता चला लोग बोलेंगे अरे आपने कहा था कहीं और से बात करो तो हम किसी और से के साथ रिलेशनशिप में आने का सोच रहे हैं। नहीं, ऐसा नहीं है, तो गलत मत सोचिएगा। चलिए, फॉर दोज जिन्होंने पाइल सी ऑप्ट करा है, फॉर दोज जिन्होंने पाइल सी ऑप्ट करा है, फॉर दोज जिन्होंने पाइल सी ऑप्ट करा है, for those, okay, express love through gifts. A small token of love can convey great appreciation. कुछ ना कुछ करिए जिससे कि आपका रिलेशनशिप थोड़ा ग्रो करे। Gift something beautiful to your partner. कुछ ना कुछ अच्छा गिफ्ट करो आप अपने पार्टनर को, कुछ ना कुछ अच्छा गिफ्ट करने की कोशिश करो। आप कोई महंगे महंगे गिफ्ट मत लेकर आओ, कुछ ना कुछ वे से एक्सप्रेस करो अपना लव, उन्हें बताओ, you know share करो। मतलब you need to express your affection, your love to your specific person जो यहाँ इंडिकेट कर रहा है। एक स्मॉल टोकन ऑफ लव आपको उनको शो करना है कि how much you are for them and how much you love them, you know. एक ऐसी पिक्चर डिवाइन एंजल्स कह रही हैं कि क्रिएट करिए और कुछ ना कुछ टोकन ऑफ लव पार्टनर को एक्सप्रेस करिए। अगर वो बात नहीं कर रहे हैं या वो रूठे हुए हैं, थोड़ा उनको मना लो, थोड़ा अपने सामने से एफर्ट्स लगा लो। अब गिफ्ट का मतलब होता है एफर्ट्स भी, ये नहीं कि पैसों से ही हम कुछ खरीद कर दें। मैं तो नहीं मानती कि वही कुछ गिफ्ट होता है। अगर आप कुछ एफर्ट्स लगाते हो, किसी को कुछ एक्सप्रेस करते हो, you know किसी के लिए टाइम निकालते हो, ये भी आज के समय में एक बहुत बड़ा तोहफा है। चलिए, एंड लास्ट फॉर दोज जिन्होंने पाइल डी ऑप्ट करा है, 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 for those who has opted pile D, आप लोगों के लिए जो मैसेज है वो है love endures. Love does not give up or lose faith. Love is hopeful and withstand every situation. आप लोगों के लिए मैसेज आया हुआ है कि no matter how negative your situation is, ये मत सोचिए कि चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी या चीज़ें ख़त्म हो गई हैं। गिव अप मत करिए। अगर आपके सामने रिलेशनशिप के मैटर में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बहुत ज़्यादा हर्डल्स आ रहे हैं, तो ये मत सोचिए कि रिलेशनशिप एंड हो चुका है, ये मत सोचिए कि रिलेशनशिप ख़त्म हो चुका है। डिवाइन कह रहे हैं फेथ रखिए, होप्स रखिए, टाइम के साथ आपको चेंजेस दिखेंगे, टाइम के साथ आपको बदलाव दिखेंगे। लेकिन छोटी मोटी फाइटिंग की वजह से या छोटे मोटे सेपरेशन की वजह से ये मत सोचा करो कि सब कुछ ख़त्म हो गया है या आप कुछ बेटर नहीं हो सकता है। टाइम दीजिए, एफर्ट्स लगाइए, रिलेशनशिप बढ़िया बनेगा, धीरे धीरे रिलेशनशिप हील होने लग जाएगा। फिर से रिपीट करूंगी, जिन्होंने पाइल ए ऑप्ट करा है, थोड़ा प्यार से चीज़ों को डील करिए, प्यार की भाषा थोड़ा बोलिए, थोड़ा लव के साथ चीज़ों को डील करेंगे, बेटर होगा। जिन्होंने पाइल बी ऑप्ट करा है, कुछ ना कुछ करने की कोशिश करिए, आगे बढ़िए, एक ही सिचुएशन में स्टक मत रहिए, एफर्ट्स लगाइए या कहीं और you know किसी से कम्युनिकेट करने की कोशिश करिए, थोड़ा पार्टनर के सामने अपनी वैल्यू को इंक्रीज करिए, जो आपके लिए इंपॉर्टेंट मैसेज है। जिन्होंने पाइल सी ऑप्ट करा है, डिवाइन कह रहे हैं gift something beautiful to your partner as a love of token. वो कम्युनिकेशन हो सकता है, वो एफर्ट्स हो सकते हैं, वो टाइम हो सकता है, कुछ ना कुछ टोकन ऑफ लव आपको अपने पार्टनर के साथ शेयर करना चाहिए। एंड पाइल डी वालों के लिए भी बहुत खूबसूरत मैसेज आया है कि अगर चीज़ें बहुत ख़राब हो गई हैं या नेगेटिव हो गई हैं, ऐसा किसी भी एंगल से मत सोचिए कि रिलेशनशिप एंड हो गया है, ऐसा मत सोचिए, ये सब कुछ एक चैलेंज की तरह चल रहा है। तो विथ टाइम सब कुछ स्टेबल हो जाएगा, विथ टाइम सब कुछ बेटर होने लग जाएगा। सो ये मैसेज आप लोगों के लिए आए हैं आज रिलेशनशिप रीडिंग के लिए। आज बहुत लंबी रीडिंग कर दी मैंने, पर ठीक है, आप लोग को जब एंजल मैसेजेस देती हूँ ना, उसके बाद आप लोग के जो प्यारे प्यारे मैसेज आते हैं कि हमें क्लैरिटी मिली आज, हमें एक मैसेज मिला है आज, इसलिए आजकल मैं हर रीडिंग्स में एंजल गाइडेंस आप लोग को देना ज़रूर पसंद करती हूँ। यूट्यूब पर ही देना पसंद करती हूँ, ओके, यूट्यूब रीडिंग्स पर ही बता पाती हूँ। यूजुअली इंस्टाग्राम पर तो मैं करंट एनर्जीज़ या अलग प्रकार की रीडिंग्स प्रेफर करती हूँ इंस्टाग्राम पर पोस्ट करना, लेकिन यूट्यूब पर एक क्लैरिटी, एक लॉन्ग रीडिंग आप तक पहुंच जाती है, मिल जाती है। सो ये एंजल गाइडेंस भी मैंने आप लोग को दे दिया है। मिलते हैं न्यू रीडिंग्स के साथ, न्यू वीडियो के साथ। Thank you so much for all the love. I am damn sure आपने वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कर ही लिया होगा। Thank you, thank you, thank you for all the love and support. मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ। All the very best. Radhe Radhe.